Hello viewers, you are watching my channel Maths Exposure. आज जो हम प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं उसमें हमें चार एक्सप्रेशंस दी हुई हैं और इनको हमें क्या करना है, इन एक्सप्रेशन को हमने Simplify करना है as a fraction in its simplest form. ठीक है, तो let's move forward to solve our part A. Part A में जो हमें एक्सप्रेशन दी हुई है वो है five times p minus q upon two negative two q minus p upon fourteen negative two times p plus q upon seven. So let's move forward solve our solution. सबसे पहले तो हम अपनी इस एक्सप्रेशन को एज इट इज़ दोबारा लिखेंगे। अच्छा देखें, इसमें जो तीनों टर्म्स का जो डिनोमिनेटर है वो टू, फोर्टीन और सेवन आ रहे हैं। अब तो फोर्टीन जो है वो सेवन का भी मल्टीपल है और टू का भी मल्टीपल है, तो इस तरह की सिचुएशन में जो सबसे बड़ा नंबर होता है वही हमारा एलसीएम आ जाता है। तो इन तीनों टर्म्स का जो एलसीएम आएगा वो फोर्टीन आएगा। तो दिस इम्प्लाइज दैट फोर्टीन हम एलसीएम ले लेंगे। अब फर्स्ट टर्म का जो डिनोमिनेटर है वो एलसीएम को सेवन टाइम्स डिवाइड करेगा, तो सेवन जो क्वोशंट आया है वो इसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो सेवन जो क्वोशंट है वो न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव टाइम्स पी माइनस क्यू, उसके बाद नेगेटिव है, उसके बाद ये फोर्टीन इस फोर्टीन को वन टाइम डिवाइड करेगा, तो हम इसको क्या लिख देंगे, सिंपली ब्रैकेट लगा देंगे। ब्रैकेट क्यों लगा रहा हूं, इसलिए कि ये नेगेटिव जो है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहा है। ये प्लस के अंदर टू क्यू है और माइनस के अंदर पी है। अगर मैं ब्रैकेट नहीं लगाऊंगा तो ये नेगेटिव हो जाएगा और <clears throat> बाद में जब ये मल्टीप्लाई होगा तो ये नेगेटिव हो जाएगा और ये नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा। लेट से फर्ज करेंगे अगर मैं ये ब्रैकेट नहीं लगाता तो यहाँ पर मैं क्या लिख देता, टू क्यू और माइनस पी, जो कि गलत हो जाता, गलत हो जाता क्योंकि ये माइनस जो है इसको भी मल्टीप्लाई करेगा, इसको भी मल्टीप्लाई करेगा, तो ये पॉजिटिव में है तो माइनस से मल्टीप्लाई होकर ये माइनस हो जाएगा और ये माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। तो इस वजह से मैंने यहाँ पे ब्रैकेट लगाने का कहा है आपको। ठीक है, तो ये चीज़ आप हमेशा ख्याल रखिएगा। अक्सर बच्चे जो होते हैं वो इस चीज़ में मिस्टेक कर देते हैं और हमारा एक साइन गलत होने से पूरा सवाल का आंसर जो होता है रॉन्ग हो जाता है। नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड। अब ये नेगेटिव है, अब ये जो डिनोमिनेटर है थर्ड टर्म का सेवन, ये एलसीएम को टू टाइम्स डिवाइड करेगा, सेवन टू आर फोर्टीन। तो क्वोशंट हमारे पास क्या है, टू आया है, टू से हम इसके न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये तो टू क्वोशंट है और ऑलरेडी न्यूमरेटर के अंदर क्या लिखा है, two times p plus q.
<clears throat> अब हम क्या करेंगे, <clears throat> इनको ओपन कर लेंगे ब्रैकेट्स को। तो हम सबसे पहले जो होते हैं इनर ब्रैकेट्स को ओपन करते हैं। This implies that 7 times 5 into P क्या हो जाएगा, 5p हो जाएगा ये, और plus into minus minus 5 into Q five Q. उसके बाद अब हम इस ब्रैकेट को खोल लेंगे, नेगेटिव से मल्टीप्लाई करेंगे, negative into positive negative into two Q, negative into negative positive, और ये क्या आ जाएगा पी। अब उसके बाद नेगेटिव 2 ये पहले से है, उसके बाद क्या है 2 into P two P plus into plus plus two into Q two Q upon 14। अब हम क्या करेंगे, जो ब्रैकेट्स के बाहर जो जितने भी नंबर्स लिखे हैं उनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे क्या होगा, 7 से हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव पी हो जाएगा ये, plus into minus minus seven five ज़ार थर्टी फाइव क्यू। उसके बाद ये एज इट इज़ रहेगा माइनस टू क्यू और plus P as it is रहेगा। अब हम इस 2 से अंदर के, अ, जो ब्रैकेट के अंदर जितने भी टर्म्स हैं उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। माइनस टू इंटू टू कितना हो गया, माइनस फोर पी, और minus into plus minus two two ज़ार फोर क्यू। अब ये हमारे पास आ गया 14। अब हम क्या करेंगे, लाइक टर्म्स को ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। उसके लिए क्या हम डायरेक्ट हम कर लेते हैं, <clears throat> पी कितने हमारे पास, पी टर्म्स कितनी है, एक ये है थर्टी फाइव पी, एक है प्लस पी और एक है नेगेटिव फोर पी। तो प्लस का थर्टी फाइव पी और प्लस का पी कितना हो गया थर्टी सिक्स पी, और थर्टी सिक्स पी में से माइनस फोर पी कर दें तो थर्टी टू पी आ जाएगा हमारे पास। तो दिस इंप्लाइज दैट ये तो हमने पी को सॉल्व कर लिया थर्टी टू पी। उसके बाद <clears throat> क्यू की हमारे पास कितनी टर्म्स हैं, 3 टर्म्स हैं। इसमें क्रॉस लगा रहा हूँ ताकि हमें, अ, डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कौन सी क्यू और कौन सी पी है। तो थर्टी फाइव क्यू और नेगेटिव टू क्यू और नेगेटिव फोर क्यू, तीनों टर्म्स नेगेटिव के अंदर हैं तो ये ऐड होंगी, मगर साइन हमारे पास जो होगा वो माइनस का ही रहेगा। तो thirty five plus two thirty seven and thirty seven plus four forty one, negative forty one Q divided by 14. So this is the answer of our part A. Now let's move forward to solve our part B. अच्छा, पार्ट बी के अंदर आप जैसे कि बोर्ड पे देख रहे हैं, मैंने इस क्वेश्चन को दो दफ़ा लिखा हुआ है। इसकी वजह क्या है कि जो बुक में जो ये क्वेश्चन है, इस एक्सप्रेशन के हिसाब से जो आंसर आता है वो बुक का आंसर नहीं है। हाँ, तो मैं आपको फिर दोनों तरीके से ही करवाऊंगा। अगर इस एक्सप्रेशन के हम थर्ड टर्म में माइनस के बजाय प्लस अगर हम लगा देंगे तो हमारा बुक के अकॉर्डिंगली हमारा आंसर आ जाएगा। तो इससे आपको ये भी पता लग जाएगा कि माइनस और प्लस की अगर आप लोग गलती कर देते हैं तो वो आंसर बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। So let's move forward to solve our solution.
तो पहले तो हम एज इट इज़ उतारेंगे इस अपनी एक्सप्रेशन। तो अब ये देखें हम इसका एलसीएम निकालेंगे। तीनों जो हमारे पास प्राइम नंबर्स हैं, तो हम जब प्राइम नंबर्स होते हैं हमारे पास सारे, तो हम उनको आपस में मल्टीप्लाई करके हम उनका एलसीएम निकाल लेते हैं। तो ये थ्री टू ज़ा सिक्स और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो थर्टी इसका एलसीएम आ जाएगा। दिस इम्प्लाइज दैट थर्टी इसका आ गया एलसीएम। अब ये जो फर्स्ट टर्म का जो डिनोमिनेटर है एलसीएम को टेन टाइम्स डिवाइड करेगा, थ्री टेन ज़ा थर्टी, तो हमारे पास क्वेश्चन क्या है, टेन आया है, तो टेन से हम न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो नेगेटिव पहले से है, ठीक है जी, और टेन हो गया हमारा क्वोशंट, और टू ए प्लस बी ये हमारा न्यूमरेटर के अंदर लिखा हुआ था। अब नेक्स्ट जो है ये सेकंड टर्म का जो डिनोमिनेटर है वो थर्टी को फिफ्टीन टाइम्स डिवाइड करेगा, टू फिफ्टीन ज़ा थर्टी, तो नेगेटिव पहले से है, ठीक है जी, और फिफ्टीन हमारा क्वोशंट आ गया। फिर न्यूमरेटर में क्या लिखा है, three times A minus three B, फिर उसके बाद माइनस है, ये फाइव जो है थर्ड टर्म का जो डिनोमिनेटर है वो एलसीएम को सिक्स टाइम डिवाइड करेगा, फाइव सिक्स आर थर्टी, तो सिक्स इसका आ गया क्वोशंट जो कि हम न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे, और न्यूमरेटर में ऑलरेडी क्या लिखा हुआ है, four times A plus two B. अब हम क्या करेंगे, इनको जितने ब्रैकेट के बाहर जो भी नंबर लिखा है उससे हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसको। तो ये minus into plus minus ten to ज़ार twenty A, minus into plus minus ten into B ten B. फिर अब हम क्या करेंगे, पहले इनर ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, तो नेगेटिव फिफ्टीन हम जो है ऐसी एज इट इज़ रहने देंगे, और फिर हम थ्री से इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे, three into A three A आ गया, प्लस इंटू माइनस माइनस, और थ्री थ्री ज़ार नाइन बी। अब सेम इसी तरह हम यहाँ पर भी रखे रहने देंगे, पहले हम इनर ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, negative six as it is रहेगा, और फिर four into A four A हो गया हमारे पास, plus into plus plus four two ज़ार एट बी अपॉन थर्टी। अब हम क्या करेंगे, ये दो ब्रैकेट्स हमारे रह गए, इनको भी हम सॉल्व कर लेंगे, minus twenty A minus ten B. अब हम नेगेटिव फिफ्टीन से इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, नेगेटिव इंटू पॉजिटिव नेगेटिव आ गया, फिफ्टीन थ्री ज़ार forty five A, negative into negative positive, fifteen nine ज़ार one thirty five, one thirty five B. अब उसके बाद हम माइनस सिक्स से इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, minus into plus minus six four ज़ार ट्वेंटी फोर ए, और minus into plus minus six eight ज़ार फोर्टी एट बी।
अपॉन थर्टी। अब क्या करेंगे हम, ए और बी टर्म्स को हम अलग-अलग करके सेपरेट, सेपरेट करके लिख लें या हम डायरेक्ट इसको, अ, सॉल्व कर लेते हैं। ये ए टर्म है, फिर ये एक ए टर्म है और एक ये ए टर्म है। अब इनको हम ऐड कर लेते हैं। Negative twenty A, negative forty five A और नेगेटिव ट्वेंटी फोर ए, ये तीनों नेगेटिव के अंदर है, ऐड होंगी, साइन इनका नेगेटिव रहेगा। तो twenty plus forty five sixty five हो गया, और सिक्सटी फाइव में अगर आप ट्वेंटी फोर ऐड करें तो sixty five, seventy five, eighty five और फोर एटी नाइन, तो ये क्या आएगा नेगेटिव एटी नाइन ए। और ये हमारी जो है क्रॉस के साथ ये हमारी बी टर्म्स हैं। तो नेगेटिव टेन बी और प्लस वन थर्टी फाइव बी, तो प्लस का वन थर्टी फाइव और नेगेटिव का टेन, तो कितना बचेगा हमारे पास प्लस का वन ट्वेंटी फाइव बी और प्लस का वन ट्वेंटी फाइव बी और नेगेटिव फोर्टी एट। तो वन ट्वेंटी फाइव में से अगर हम फोर्टी एट को माइनस कर दें, फिफ्टीन माइनस एट सेवन, यहाँ पे रहा वन, तो यहाँ से हमने बोरो किया, इलेवन में से फोर गए हमारे पास सेवन, तो सेवेंटी सेवन हमारे पास बचेगा प्लस का। इसलिए कि हमारे पास क्या था माइनस टेन बी और प्लस वन थर्टी फाइव, तो हमारे पास प्लस का वन ट्वेंटी फाइव बचा था और नेगेटिव आपने फोर्टी एट कर दिया, तो प्लस क्या हमारे पास सेवेंटी सेवन बी हमारे पास बचा और डिवाइड किया हमने उसको थर्टी से। तो ये आंसर तो अकॉर्डिंग टू दिस एक्सप्रेशन है, जो कि बुक के अंदर ये आंसर नहीं है। तो ये आंसर भी सही है बट इस एक्सप्रेशन के लिहाज से बिल्कुल सही है। और जो बुक में जो हमें आंसर दिया हुआ है उसके अंदर बुक के अंदर क्या मिस्टेक है, यहाँ पे नेगेटिव के बजाय यहाँ पे उन्होंने नेगेटिव कर दिया। अगर नेगेटिव नहीं हो, अगर उसकी जगह पॉजिटिव हम कर दें तो हमारे पास बुक के अकॉर्डिंगली आंसर आ जाएगा। Now let's move forward to solve this part of question. तो हम सबसे पहले यहाँ पे सोल्यूशन लिखेंगे अपना। तो सबसे पहले तो हम अपनी इस एक्सप्रेशन को एज इट इज उतारेंगे। तो जैसे मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था, इनका एलसीएम क्या आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। दिस इंप्लाइज दैट एलसीएम इसका आ गया थर्टी। थ्री टेन ज़ार टेन टाइम्स ये डिवाइड करेगा एलसीएम को, तो टेन से हम नेगेटिव ऑलरेडी है, टेन हम यहाँ रखेंगे और टू ए प्लस बी ये न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्वोशेंट आया था ये। फिर ये टू इसको थर्टी एलसीएम को फिफ्टीन टाइम्स डिवाइड करेगा, टू फिफ्टीन ज़ार थर्टी। तो अब हम फिफ्टीन से सेकंड टर्म के न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो नेगेटिव पहले से है, फिफ्टीन क्वोशेंट आ गया और ऑलरेडी हमारे पास क्या लिखा हुआ है न्यूमरेटर के अंदर, three times A minus three B. उसके बाद प्लस है हमारे पास। अब थर्ड टर्म का जो डिनोमिनेटर है फाइव, इस एलसीएम को सिक्स टाइम्स डिवाइड करेगा, फाइव सिक्स आर थर्टी। तो क्वोशेंट क्या है हमारे पास सिक्स, तो सिक्स से हम थर्ड टर्म के न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्वोशेंट आ गया। और ऑलरेडी हमारे पास क्या है न्यूमरेटर के अंदर, four times A plus two B.
तो सबसे पहले तो हम इनर ब्रैकेट्स को सॉल्व करेंगे जो कि हमारे स्मॉल ब्रैकेट्स हैं। तो नेगेटिव टेन से इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे पहले टू ए को, तो नेगेटिव इंटू पॉजिटिव नेगेटिव आ गया, टेन टू ज़ार twenty A minus into plus minus ten into B ten B. फिर उसके बाद हम इनर ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो नेगेटिव फिफ्टीन को हम एज इट इज़ रहने देंगे। उसके बाद थ्री से हम इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, three into A three A हो गया हमारे पास, और plus into minus minus three three ज़ार नाइन बी। उसके बाद प्लस सिक्स एज इट इज़ रहेगा और हम फोर से इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे, four into A four A हो गया हमारे पास, और प्लस इंटू प्लस प्लस आ गया, फोर टू ज़ार एट बी अपॉन थर्टी। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों ब्रैकेट्स को भी सॉल्व कर देंगे। तो एज इट इज़ हम इसको लिखेंगे minus twenty A minus ten B और फिफ्टीन नेगेटिव फिफ्टीन से हम इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, नेगेटिव इंटू पॉजिटिव नेगेटिव आ गया, fifteen three ज़ार forty five A minus into minus plus fifteen nine ज़ार वन थर्टी फाइव बी। अब हम क्या करेंगे, प्लस सिक्स से इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स फोर ज़ार twenty four A plus into plus plus हो गया और फिर plus into plus plus six eight ज़ार forty eight B upon thirty. अब हम क्या करेंगे, ए टर्म्स जो हैं उनको एक साथ ऐड कर लेंगे, ऐड या सब्ट्रैक्ट जो भी हो रही है ये, तो नेगेटिव ट्वेंटी ए, नेगेटिव फोर्टी फाइव ए और प्लस ट्वेंटी फोर ए। अब आपने देखा यहाँ पे जब ये नेगेटिव, यहाँ पे नेगेटिव लगा था तो देखिए ये नेगेटिव ट्वेंटी फोर था, अब आप डिफरेंस देखें यहाँ पे ये प्लस ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है जी। तो ट्वेंटी ए और फोर्टी फाइव ए कितना हो गया हमारे पास, सिक्सटी फाइव ए हो गया। सिक्सटी फाइव में से अगर हम ट्वेंटी फोर को माइनस करते हैं तो हमारे पास फोर्टी वन ए बचता है, किसका, नेगेटिव का। इसलिए कि नेगेटिव ट्वेंटी और नेगेटिव फोर्टी फाइव नेगेटिव सिक्सटी फाइव हो गए थे, नेगेटिव सिक्सटी फाइव में से प्लस ट्वेंटी फोर आप करें तो हमारे पास कितना बचता है, सिक्सटी फाइव, फिफ्टी फाइव, फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव में से फोर आप माइनस करते हैं तो फोर्टी वन। तो नेगेटिव का हमारे पास क्या बचेगा, नेगेटिव फोर्टी वन ए बचेगा। अब हम बी को देख लेते हैं, नेगेटिव टेन बी और प्लस वन थर्टी फाइव बी हमारे पास कितने हो गए, प्लस का वन ट्वेंटी फाइव, और लास्ट टाइम ये हमारे पास नेगेटिव फोर्टी एट आ रहा था, यहाँ पे फोर्टी एट प्लस में आ रहा है, तो ये कितना हो गया, नेगेटिव टेन बी और प्लस वन थर्टी फाइव, तो प्लस वन ट्वेंटी फाइव और वन ट्वेंटी फाइव के अंदर अगर हम फोर्टी एट को ऐड करें Thirteen carry one, three and four seven and one, one seventy three. तो ये हमारे पास वन सेवेंटी थ्री आ जाएगा प्लस का। तो ये क्या हो जाएगा प्लस का one seventy three B upon thirty. This is the answer of our part B. तो ये हमारा जो आंसर निकला है अकॉर्डिंग टू बुक है। अगर उसमें बुक के अंदर गलती क्या है, यहाँ पे उन्होंने नेगेटिव किया हुआ है पॉजिटिव के बजाय। तो अगर आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो बुक के अकॉर्डिंग आंसर आ जाएगा। मैंने आपको दोनों तरीके से आपको सॉल्व करवा दिया, दोनों आंसर अपनी अपनी जगह सही है, बट साइन का डिफरेंस है। Now let's move forward to solve our part C.